अगर आपका लिंग मात्र तीन से चार इंच का है तो इस औषधि का उपयोग कर लो। जोश आने के बाद आपका लिंग ग्यारह से बारह इंच लंबा हो जाएगा, तीन से चार इंच मोटा हो जाएगा। डालते ही चिल्लाने लगेगी बीबी, इतना मोटा और लंबा होगा आपका लिंग। आपका शरीर से पसीना निकलेगा लेकिन आपका वीर्य जल्दी नहीं निकलेगा। ठोक ठोक कर बीबी का सारा पानी झाड़ दोगे, चीखें निकालेगी बीबी पूरी रात। आपके वीर्य को यह गोंद से भी ज़्यादा गाढ़ा कर देगा और आपके लिंग को 11 से 12 इंच लंबा करेगा। आपके लोहे जैसा मजबूत बनाने की ताकत है इस अद्भुत ayurvedic aushadhi में। Welcome दोस्तों, आपका हमारे नए वीडियो में स्वागत है। अगर आपका लिंग छोटा है, पतला है, टेढ़ा है, कमज़ोर है, आपकी बीबी आपसे संतुष्ट नहीं हो पाती क्योंकि आप अपने लिंग को अंदर डालते हो तो बीबी को ज़रा सा भी फ़र्क नहीं पड़ता, तो आप इसका उपयोग कर लो। बीबी के पास जाते ही बीबी की चीखें निकाल दोगे क्योंकि डालते ही चिल्लाने लगेगी बीबी, इतना मोटा और इतना लंबा होगा आपका लिंग। तो चलिए फ्रेंड्स, इस अद्भुत औषधि के बारे में जानें। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो ध्यान से देख लो और पहचान लो इस अद्भुत औषधि को। यह अद्भुत औषधि है दोस्तों bathua. यह bathua का जड़ है, आप अच्छी तरीके से ध्यान से देख लो और पहचान लो। यह bathua की जड़ आपके लिंग को मोटा, लंबा, कड़क, सुडौल बनाने में आपकी मदद करेगा। तो सबसे पहले आपको इस bathua को जड़ सहित इस प्रकार से उखाड़ लें और इसकी जड़ को अच्छी तरीके से तोड़कर इसे सुखा दें। इसकी जड़ को आपको सुखाने के बाद आपको इसे पीसकर बिल्कुल बारीक तरीके से इसका पाउडर तैयार कर ले। अगर आपके आसपास यह bathua ka paudha नहीं है तो आपको आयुर्वेदिक स्टोर पर bathua की सूखी हुई जड़ इस प्रकार से आपको आसानी से मिल जाएगी। तो आपको bathua की 100 ग्राम जड़ को लेना है और उसे अच्छी तरीके से सुखाकर पीसकर बिल्कुल बारीक तरीके से इसका पाउडर तैयार कर ले। इसका पाउडर तैयार करने के बाद आपको 100 ग्राम की मात्रा में और 200 ग्राम की मात्रा में आपको अरंडी का तेल लेना है। अरंडी का तेल पहले आपको गर्म करें, फिर जब थोड़ा तेल गर्म हो जाए तब आपको इस bathua की जड़ का चूर्ण उस तेल में डालकर लगभग 40 से 50 मिनट तक उसे तेल को गर्म करें ताकि जब तक कि इस bathua की जड़ अच्छी तरीके से गर्म होकर बिल्कुल अच्छी तरीके से तेल में इसका रस उतर जाए, तब आपको इसे छानकर किसी कांच के बोतल में भरकर रख देना है और प्रतिदिन आवश्यकता अनुसार मात्र चार से पाँच बूंद अपने लिंग के पिछले वाले हिस्से पर, लिंग के पिछले वाले हिस्से पर लगाकर अपने लिंग की हल्के हाथों से मसाज करें। इससे आपके लिंग की टूटी हुई नसें बहुत ही आसानी से जुड़ जाएंगी, आपकी कमज़ोर नसें मजबूत होंगी और आपका लिंग का साइज बढ़ेगा। आपका लिंग ग्यारह से बारह इंच लंबा होगा, तीन से चार इंच मोटा होगा। डालते ही चिल्लाने लगेगी बीवी, इतना मोटा लंबा मजबूत हो जाएगा आपका लिंग। आपके बीवी को खुश करने की सबसे फ़ायदेमंद औषधि है और इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। यह बिल्कुल नेचुरल है। यह bathua ka paudha आपके आसपास देखने को भी आपको आसानी से मिल जाएगा। यह बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको यह छोटी सी जानकारी पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों रिलेटिव में शेयर करें ताकि उनको भी लाभ मिल सके। मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए अपना और अपने फैमिली का ख्याल रखें। बाय बाय दोस्तों।